ओम गुम गुरुवे नमा जैमातरणी दोस्तों आपके अपने चैनल धर्म साधुना में आपका बहुत बहुत स्वागत है माभगविती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सरवदा बनी रहे दोस्तों आज सावन महीने का गुरुवार है और आप स जरूर सुनना चाहिए शिव महापुराण की कता श्रामण मास में सुनने से हर प्रकार की मनो कामना पूर्ण होती है और अब गुरुदेव ब्रिहश्पती और भगवान श्रीहर विष्णु का मन में ध्यान करके इस पावन कता का श्रमण करते हैं प्राचीन समय की बात है भारत में एक राजा राजे करता था वह राजा बड़ा प्रतापी और दानी था वह नित्यप्रती मंदिर में भगवत दर्शन करने जाता था और ब्रामण और गुरुवों की सेवा किया करता था उसके द्वार से कोई भी याचक निराशोकर नहीं लोडता था वह प्रत्य एक गुरुवार को वरत रखता एवं पूजन करता था, हर दिन गरीबों की सहायता करता था, परन्तु ये सब बातें उसकी रानी को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी, वह न तो वरत करती थी और नहीं किसी को एक भी पैसा दान में देती थी, वह राजा से भी ऐसा कर करने को मना किया करती थी, एक समय की बात है कि राजा शिकार खेलने वन को चले गए, उस समय घर पर सिर्फ रानी और दासी थी, उस समय भगवान ब्रिहश्पती देव साधू का वेशधारन करके राजा के दरवाजे पर भिक्षा मांगने आए, साधू ने रानी से भिक्ष हो जाए, तथा मैं आराम से रह सकूँ, तब साधू रूपी ब्रिहश्पती देव ने कहा, हे देवी, तुम तो बड़ी विचित्र हो, संतान और धन से कोई दुखी नहीं होता है, इसको तो सभी चाहते हैं, पापी मनुष्य भी पुत्र और धन की इच्छा करते हैं, अग निर्धनों की कुवारी कन्याओं का विवाह करवाओ, साथ ही यज्यादी करो, इस प्रकार के कर्मों से आपके कुल का और आपका नाम परलोक में भी सार्थक होगा, एवं तुम्हें भी स्वर्गी की प्राप्ती होगी, परन्तु रानी, साधू की इन बातों से खुश नह प्रहारी ऐसी ही इच्छा है, तो जैसा मैं तुम्हें बताता हूँ, तुम वैसा ही करना, ब्रहश्पतिवार के दिन घर आंगन को गोबर से लिपना, अपने केशो को पीली मिट्टी से धोना, केशो को धोते समय स्नान करना, राजा से कहना वह हजामत करवाए, भोजन में म समदिरा खाना और कपड़े धोबी के यहां धोलने देना, इस प्रकार से साथ ब्रहश्पतिवार करने से तुम्हारा सारा धन नष्ट हो जाएगा, यह कहकर साधू महराज रूपी ब्रहश्पतिदेव अंतरध्यान हो गये, रानी ने साधू के कहने के अनुसार, साथ ब्र समय परिवार तरसने लगा, तथा सांसारिक भोगों से दुखी रहने लगा, तब राजा रानी से कहने लगा, कि हे रानी, तुम यहां पर रहो, मैं दूसरे देश को जाता हूँ, क्योंकि यहां पर मुझे सभी मनुष्य जानते हैं, इसलिए मैं यहां पर कोई काम नहीं कर सकता, मैं अब परदेश जा रहा हूँ, वहां कोई काम धंदा करूंगा, शायद हमारे भाग्य बदल जाएं, ऐसा कहकर राजा परदेश चला गया, राजा वहां जंगल से लकडी काट कर लाता और शहर में बेशता, इस प्रकार अपना जीवन व्यतित करने लगा, इधर र राणी ने अपनी दासी से कहा, हे दासी, यहाँ पासी के नगर में मेरी एक बेहन रहती है, वह बड़ी धनवान है, तु उसके पास जा और वहां से पात सेर बेजर मांग कर लेया, जिससे कुछ समय के लिए गुजारा हो जाएगा, दासी राणी की बेहन के पास गई, लेक पर राणी की बेहन ने कोई भी उत्तर नहीं दिया, क्योंकि वो उस समय ब्रहश्पतिवार की कथा सुन रही थी, जब दासी को राणी की बेहन से कोई उत्तर नहीं मिला, तो वो बहुत दुखी हुई, उसे क्रोध भी बहुत आया, वह लोट कर राणी से बोली, हे राणी, आपकी बेहन तो बहुत ही घमंडी है, वह छोटी लोगों से बात भी नहीं कर दी, मैंने उससे कहा, तो उसने कोई उत्तर नहीं दिया, तो मैं वापस चली आई, राणी बोली, हे दासी, इसमें उसका कोई दोस नहीं है, जब बुरे दिन आते हैं, तब कोई भी सहरा नहीं थी, परन्तु मैं उससे बोली नहीं, तो इसलिए वा बहुत दुखी होगी, अतेह कथा सुनकर और विश्न भगवान का पूजन समाप्त करके, वा अपनी बहन के घर आई, और कहने लगी, हे बहन, मैं ब्रिहश्पतिवार का वरत कर रही थी, तुम्हारी दासी हमारे घर आ अनाज नहीं था, वैसे तुमसे कोई बात छुपी नहीं है, इस कारण मैंने अपने दासी को तुम्हारे पास पाच सेर बेजर लेने के लिए भेजा था, रानी की बहन बोली, बहन देखो, ब्रिहश्पति भगवान सबकी मनों कामना पूर्ण करते हैं, देखो शायद तु दासी अपनी रानी से कहने लगी, कि हे रानी, देखो, वैसे हमको जब अन नहीं मिलता, तो हम रोज ही व्रत करते हैं, अगर इन से व्रत की विधी और कथा पूछ ली जाए, तो उसे हम भी कर लिया करेंगे, तब दासी के कहने पर, रानी ने अपनी बहन से ब्रिहश्पति वार को सुर्योदे से पहले उठकर, शनान करके ब्रिहश्पति वार का व्रत करना चाहिए, लेकिन उस दिन सिर नहीं धोना चाहिए, ब्रिहश्पति वार के व्रत में चने की दाल और मुनक्कों से विश्णु भगवान का केले के व्रिष्ट की जड़ से पूजन करें, प्रह व्रत और पूजन की विधी बताकर, रानी की बहन अपने घर लोट गई, दासी और रानी दोनों ने निश्चे किया कि वे ब्रिहश्पति देव भगवान का पूजन जरूर करेंगी, साथ दिन के बाद जब ब्रिहश्पति वार आया तो उन्होंने व्रत रखा, घु खश्पति देव भगवान प्रसन थे, वे एक साधारन व्यक्ति के रूप में दो थालों में सुन्दर पीला भोजन लेकर आये, और दासी को देकर बोले, हे दासी, यह भोजन तुम्हारे और रानी के लिए है, तुम दोनों करना, दासी भोजन पाकर बड़ी प्रसन हुई और रानी से बोली, रानी जी भोजन कर लो, रानी को भोजन आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था, इसलिए वह दासी से बोली, जा तु ही भोजन कर, क्योंकि तु हमारी व्यर्थ में हसी उडाती है, दासी बोली, एक व्यक्ति अभी अभी भोजन दे कर गया है, रानी क नमस्कार करके भोजन प्रारंब किया उसके बाद से वेप्रत्यक ब्रहष्पतिवार को गुरु भगवान का व्रत और पूजन करने लगी ब्रहष्पती भगवान की कृपा से उनके पास धन हो गया परन्तु राणी फिर पहले की तरह से आलश्य करने लगी तब दासी बोली देखो रानी, तुम पहले भी इसी प्रकार आलस्य करती थी, तुम्हें धन के रखने में कस्ट होता था, इस कारण सभी धन नश्ट हो गया, अब गुरु भगवान की क्रिपा से धन मिला है, तो फिर तुम्हें आलस्य होता है, बड़ी मुसीबतों के बाद हमने यह धन पाया है, इसलिए हमें दान पुन्य करना चाहिए, दासी ने रानी से कहा, कि हे रानी, तुम भूखे मनुष्यों को भोजन करवाओ, प्याव लगवाओ, ब्रामणों को दान दो, कुवा तालाब बावडी आदी का निर्मान करवाओ, मंदिर पाट सालें बनवा कर दान दो, कुम उनका यश काफी फैलने लगा, एक दिन रानी और दासी आपस में विचार करने लगे, कि न जाने राजा किस दसा में होंगे, उनकी कोई खोज खबर नहीं है, गुरु भगवान से उन्होंने प्रार्तना की, और भगवान ने रात्री में राजा को स्वपन में कहा, हे उठ, तेरी रानी तुझको याद करती है, अब अपने देश को लोट जा, राजा प्रातेकाल उठकर जंगल से लकडियां काट कर लाने के लिए जंगल की ओर चल पड़ा, जंगल से गुजरते हुए वा सोचने लगा, कि रानी की गलती की वज़े से कितने दुख भोगने पड़े, राजबाट छोड़ कर उसे जंगल में आकर रहना पड़ा, जंगल से लकडियां काट कर उन्हें बेच कर गुजारा करना पड़ा, उसी समय उस जंगल में ब्रिशपती देव एक साधू का रूप धारन करके आए, और राजा के पास आकर बोले, हे लकड़ारे, त इतना कहकर राजा ने साधू को अपनी संपुर्ण कहानी सुना दी, महात्मा तो सुभाव से ही दयालू होते हैं, वे राजा से बोले, हे राजा, तुम्हारी पत्नी ने ब्रिशपती देव के प्रती, जो अब राध किया था, जिसके कारण तुम्हारी यह दशा हुई, पोटे में डाल कर केले के पत्ते से भगवान विश्नु का पूजन करो, फिर कथा कहो या सुनो, भगवान तुम्हारी सब मनो कामनाओं को पूर्ण करेंगे, साधू को प्रसन्न देख कर राजा बोला, हे प्रभो, मुझे लकडी बेज कर इतना पैसा भी नहीं बचता, जि मैंने रात्री में अपनी रानी को व्याकुल देखा है, मेरे पास कोई साधन नहीं, जिससे उनका समाचार जान चको, फिर मैं प्रिहश्पतिवार की कौन सी कहानी कहूं या सुनो, मुझको तो कुछ भी मालूम नहीं है, साधू ने कहा, हे राजा, तुम किसी बात के चिंत और प्रिहश्पति देव की कथा इस प्रकार है, प्राचीन काल में एक बहुत ही निर्धन ब्रामःट रहता था, उसके कोई संतान नहीं थी, वहनित्य पूजापाट करता था, परन्तु उसकी इस्त्री बहुत ही मलीनता के साथ रहती थी, वहन तो शनान करती थी, और नही उसका कोई परिणाम नहीं निकलता था, भगवान के अनुकंपा से एक समय उस ब्रामःट की पत्नी गर्भवती हुई और दस्वे मही ने एक सुन्दर कन्या को जन्म दिया, निर्धन ब्रामःट कन्या के जन्म से बहुत दुखी हुआ, धीरे धीरे ब्रामःट की कन्या बड़ी होने लगी, बचपन से ही उसकन्या की रुची भगवान विश्नु की पूजा में थी, वह प्रातर उठते ही शनाना दी करके भगवान विश्नु की पूजा करने मंदिर में जाती थी, ब्रहश्पतिवार को वरत करके विधिवत पूजा पाठ करती थी, और पूज कि वो दाने सोने में बदले हुए मिलते थे। लड़की सभी दाने सोने के बीन लाती थी। एक दिन जब वह सोने के दानों को साफ कर रही थी। तो उसकी माने कहा बेटी सोने के दाने साफ करने के लिए सोने का सूब भी होना चाहिए। अगले दिन ब्रिहश्पति वार उसने भगवान ब्रिहश्पती देव की पूजा करते हुए प्रार्थना की कि हे भगवान यदि आपका वरत मैंने विधिवत किया है तो मुझे सोने का सूप दे दो भगवान ब्रिहश्पती देव ने उसकी मनो कामना पूरी करने का वचन दिया पाट साला से लोटते समय उसे रास्ते में सोने का सूप पड़ा हुआ मिला घर लोटकर सोने का सूप अपनी मा को दिखा कर वह सोने के दाने साफ करने लगी उसी समय नगर का राजकुमार उसके घर के पास से गुजरा उस सुन्दर लड़की को सोने के सूप में जो साफ करते देखकर राजकुमार उस पर मोहित हो गया महल में लोटकर राजकुमार ने राजा से उस लड़की से विवाह करने की इच्छा प्रकट की तो राजा ने ब्रामः को महल में बुला कर राजकुमार से उस लड़की के विवाह की बात कही ब्रामः तयार हो गया धूम धाम से उस लड़की का विवाह राजकुमार से हो गया दुलहन बनकर ब्रामः की लड़की महल में चली गई लड़की के जाने से ब्रामः फिर से निर्धन हो गया उसे कई-कई दिन भोजन भी नहीं मिलता था बहुत दुखी होकर ब्रामः एक दिन अपनी लड़की के पास किया अपने पिता से निर्धनता का समाचार सुनकर उसे बहुत सा धन देकर पिता को विदा किया उस धन से ब्राम्भण के कुछ दिन तो आराम से गुजर गए लेकिन जल्दी ही फिर से भूखो मरने की हालत हो गई ब्राम्भण अपनी लड़की से धन लेने के लिए फिर महल में पहुँचा लड़की ने पिता की बुरी हालत देखकर कहा पिता जी आखिर कब तक आप पाई क्यों नहीं करते जिससे की आपका घर धन समपत्ती से भर जाए ब्राम्भण ने कहा मैंने तेरी मा को बहुत समझा लिया पर उसकी समझ में कुछ भी नहीं आता उसका फूहर पन नश्ट हो तो घर की निर्धनता भी दूर हो जाए तब कुछ सोचकर लड़की ने पि श्नाना दी करके भगवान ब्रहश्पती देव का यानि के विश्नु जी का पूजन अवश्य करना पूजा करने से तुम्हारी निर्धनता अवश्य ही दूर हो जाएगी लेकिर उसकी मा ने उसकी कोई बात नहीं मानी तब क्रोधित होकर लड़की ने अपनी मा को एक करतन हुआ और बहस्वयम ही ब्रहश्पती वार का वरत रखने लगी उसके वरत रखने से ब्रामभण के घर में भगवान विश्नु की अनुकंपा से धन की वर्शा होने लगी दोनों पति-पत्नी धन संपत्ती पाकर आनंद पुर्वक जीवन यापन करते हुए विश्नु आतिक व्यस्त रहने के कारण उसने भगवान ब्रहश्पती देव का वरत नहीं किया भगवान ब्रहश्पती देव लकड़हारे से क्रोधित हो गये और उसे भूल की सजा ती उस दिन नगर के राजा ने नगर में घोश्ना करके सब को सुचित किया कि प्रत्तेक नागरीक म मेरे महल में भोजन करने आए जो नहीं आएगा उसे अपराधी मान कर भारी दंड दिया जाएगा लकड़ा बने राजा ने उस नगर के राजा की घोशना तो सुनी लेकिन जंगल से लकड़ी काट कर लाने और उन्हीं बेचने में देर हो जाने के कारण वह समय पर महल में भो लटका हुआ था लकड़ा अकेला उसक्ष में भोजन कर रहा था तभी उसने एक आस्चरे जन घटना घटती देखी देखते ही देखते वह खूटी हार को निगल गई थोड़ी देर के बाद राजा ने हार को गायब देखा तो लकड़ारे को कारावास में डलवा दिया लक लकड़ारे तुने ब्रहश्पती वार के दिन भगवान ब्रहश्पती देव की पूजा नहीं की इसी कारण तुम्हें कश्ट हुआ है लेकिन अब तुम चिंता मत करो ब्रहश्पती वार के दिन कारागार के दरवाजे पर तुम्हें कुछ पैसे पड़े हुए मिलेंगे उ भगवान प्रिहश्पती देव ने प्रसंद होकर उस नगर के राजा को स्वप्ण में लकड़ारे को कारागार से मुक्त करने का आदेश दिया सुबह राजा ने अपने कक्ष में आकर देखा तो खूटी पर रानी का हार टंगा हुआ था राजा ने लकड़ारे को मुक्त कर दिया और उसे धन और आभूशन देखर विदा किया लकड़ारा बना राजा उस नगर से चलकर अपने नगर में पहुँचा तो उस नगर में कुए धर्मसाला बाग बगीचे देखकर बहुत प्रसंद हुआ राजा ने किसी से पूझा ये कुए धर्मसालाई किसने बनवाई हैं सब ने उसे बताया कि ये सब रानी और उसकी दासी ने बनवाई हैं राजा महल में पहुँचा तो रानी ने उसका भव्य स्वागत किया तब राजा ने निश्चय किया कि सपताह में एक बार तो सभी ब्रहश्पती देव का व्रत तथा पूजन करते हैं परन्तु मैं प्रति दिन व्रत किया करूँगा तथा दिन में तीन बार कथा कहा अब राजा हर समय दुशाले में चनी की दाल बांधे रहता था तथा दिन में तीन बार ब्रहश्पती देव की कथा कहता कुछ दिनों के बाद राजा को अपनी बहन की याद आई एक दिन घोडे पर सवार होकर राजा अपनी बहन से मिलने चल दिया अभी राजा नगर के बाहर पहुचा ही था कि उसने कुछ लोगों को एक शब को ले जाते हुए देखा राजा को स्मरण हो आया कि आज उसने किसी को ब्रहश्पती बार की कथा नहीं जुनाई राजा ने उन लोगों को रोग कर कहा हे भाईयों आप सब को ले जाने से पहले मुझसे ब्रहश्प कथा ही सुनाई थी कि शव हिलने लगा राजा के पूरी कथा सुनाते ही शव उठकर बैठ गया लोगों ने हैरानी से दातों तले उंगली दबाई और अगले ब्रहश्पतिवार से भगवान ब्रहश्पति देव का व्रत करने तथा कथा सुनने का निश्चय कर लिया घोडे पर सवार होकर राजा चलते हुए एक किसान के पास पहुचा किसान अपने खेत में हल चला रहा था राजा ने कहा अरे भाई मुझसे ब्रहश्पतिवार की कथा सुन लो किसान जुझला कर बोला जब तक मैं तरी कथा सुनूंगा तब तक तो मैं चार हरेया जोत लूंगा जा अपनी कथा किसी और को सुनाना। राजा निराशो कर चलने लगा, तभी किसान के बैल लडखडा कर जमीन पर जा किरे। और किसान के पेट में भी बड़े जोरों का दर्ध होने लगा। उस किसान की पत्नी जब खाना लेकर आई, तो उसने किसान से इस बारे में पूछा, और किसान ने घुरसवार की पूरी कहानी कह सुनाई। किसान की पत्नी दोड़ती हुई, राजा के पास पहुँचकर हाथ जोड़ कर बोली, भाईया, मैं तुम्हारी कथा सुनने को तयार हूँ, लेकिन तुम अपनी कथा मेरे खेत पर चलकर ही कहो। राजा ने उसके साथ खेत पर पहुँचकर ब्रिहश्पतिवार वरत की कथा सुनाई, तभी बैल उठकर खड़े हो गये, किसान के पेट का दर्द भी तुरंद ठीक हो गया, राजा अपनी बहन के घर पहुँचा, तो उसकी बहुत आओ भगत हुई। अगले दिन सुबह उठकर राजा ने देखा कि घर के सभी लोग भोजन कर रहे हैं, किसी भूखे को ब्रिहश्पतिवार की कथा सुनाई बिना, राजा भोजन नहीं करता था। उसने अपनी बहन से कहा, हे बहन, क्या घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसने भोजन नहीं किया हो, उसकी बहन बोली, भईया, हमारे घर में तो क्या, आपको पूरे नगर में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिलेगा, जिसने सुबह सुबह भोजन नहीं किया हो। तब राजा ने अपनी बहन के घर से निकल कर उस नगर में बिना भोजन किये व्यक्ति की तलाश की। एक गडरीय के घर में उसका बेटा बीमार होने के कारण भूखा रह गया था। राजा ने उसको जाकर ब्रिहश्पति वारवरत की कथा सुनाई। कथा सुनते सुनते ही ग राजा की बहन ने अपनी सास से पूछा तो सास ने ताने देते हुए कहा बहू माई के जाना हो तो अकेली ही जाना मेरे पोतों को मत ले जाना तुम्हारे भाई के कोई संतान नहीं है कहीं तुम्हारी भावी मेरे पोतों पर कोई जादू टोना न कर दे। बहन ने अपने भाई से कहा, हे भाईया मैं तो चलूंगी पर कोई बालक नहीं जाएगा, राजा बोला जब कोई बालक ही नहीं चलेगा तब तुम ही जाकर क्या करोगी, बड़े दुखी मन से राजा अपने नगर को लोटाया, राणी ने राजा से कहा, आप तो अपनी बहन को साथ लाने की बात कहकर गए थे, फिर बहन को साथ क्यों नहीं लाए, तब राजा ने दुखी होते हुए कहा, हे राणी, हम निसंतान है, इसलिए कोई हमारे घर आना पसंद नहीं करता, राणी ने राजा को समझाया, हे प्राणनात, हमें ब्रहश्पती देव ने सब कुछ दिया है, तेरी मनुकामना अवश्य पूरी होगी, एक सप्ता बाद ही राणी गर्वती हो गई, और उसी राद को ब्रहश्पती देव ने राजा से स्वपन में आकर कहा, हे राजा, उठ, सभी सोच त्याग दे, तेरी राणी गर्व से है, राजा को यह बात सुनकर बड़ी खुशी होई, दसवे महीने उन्हें एक सुन्दर पुत्र की प्राप्ती होई, राजा और राणी दोनों बहुत प्रसंद होए, तब राजा ने राणी से कहा, हे राणी, स्थरी बिना भोजन के रह सकती है, पर बिना कहे नहीं रह सकती, जब मेरी बहन आवे, तब तुम उससे आई गधा चड़ी आई राजा की बेहन बोली भावी मैं इस प्रकार न कहती तो तुम्हें आउलाद कैसे मिलती इस प्रकार राजा रानी जीवन पर्यंत ब्रिहश्पति वार का व्रत करते रहे उनके घर में धनकी वर्षा होती रही इस तरह आनंद पुर्वक जीवन यापन करते हुए राजा रानी भगवान ब्रिहश्पति देव की अनुकंपा से मोक्ष को प्राप्त करके सीधे वैकुंट धाम पहुँच गये ब्रिहश्पति वार को विधिवत व्रत करके जो इस्तरी पूरुष भगवान विष्णु की पूजा करते हैं भगवान उनकी सभी मन कामनाय पूर्ण करते हैं ब्रिहश्पति देव ऐसे ही हैं जैसी जिसके मन में कामनाय होती हैं सभी को पूर्ण करते हैं जो सद्भावना पुर्वक ब्रिहश्पति वार का व्रत करता है एवं कथा पढ़ता है अत्वा सुनता है अत्वा दूसरों को सुनाता है घ्रिश्पती देव उसकी सदय रक्षा करते हैं संसार में जो मनुष्य शत-भावनांसे भगवा a Uhr जी का पूजन् वरत्य सच्चे एम review करते हैं तो उनकी सभी वनों काम नहीं पूर्ण करते हैं जैसी शन्च्ची E, J.